देख लिया योगी से टकराने का अंजाम योगी को धमकी दोगे तो बुल्डोजर चलेगा देख लो अंजाम योगी के लिए गलत बोलेंगे तो यही अंजाम होगा और योगी को धमकी देने का तो सोच भी मत लेना क्योंकि कुछ लोग कहते हैं कि बुल्डोजर बाबा अर्पराधियों के सपनों में भी आकर उन्हें बख्षते नहीं तो फिर इन विधायक की गुस्ताकी को कैसे माफ कर देते जिन्होंने सीधा योगी को धमकी दी नाम है शहजिल इसलाम पता है बरेली की भोजपुरा सीध विधायक जी के पेट्रोल पंप पर योगी बाबा का बुल्डोजर कर जा बताया तो ये भी जा रहा है कि इस पेट्रोल पंप को लेकर नक्षा पास नहीं कराया गया था इसके साथ ही कोई भी एनोसी नहीं ली गई थी जिसको लेकर उन्हें नोटिस भी भेजा गया मगर विधायक जी अपनी हनक में थे सोच रहे थे कि बाबा का बुल्डोजर यहां नहीं कर जेगा मगर गलत फैमी कुछ ही घंटों में दूर हो गई योगी सरकार का बुल्डोजर शहजिर इसलाम के पेट्रोल पंप पर पहुँचा और फिर जो कुछ हुआ आपके सामने है देखते ही देखते सब पहस नहस हो गया विधायक के आवेट समराजे को धैता देख सपा कारे करता आग बबूला हो उठे और इसे ताना शाही बताने लगे वैसे आपको बता दे कि ये वही विधायक हैं जिन्होंने कुछ दिन पहले ही योगी आदितिनात को चेतावनी दी थी या यू कहें कि धमकी दी थी कि अगर कुछ भी सरकार बोलती है तो बंदूखे चल जाएंगी क्या कहा था शैजिल इसलाम ने वो भी आपको बताते हैं अगर योगी के मुझ से कुछ भी निकलेगा तो हमारी बंदूखों से धुआ नहीं गोलिया निकलेंगी जिसके बाद उन्होंने सफाई भी दी और कहा कि उनके बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया उनके कहने का मतलब ये नहीं था साथ दिनों के बाद ही अब विधायक पर ये काज गिर गई परिशान होने की ये निराश होने की जरूद नहीं है आपको बता दे की विधायक के जिस पेट्रोल पंप को तोड़ा गया वो दिल्ली रामपूर नैशनल हाईवे पर बना हुआ था तो जब पेट्रोल पंप पर तारवाई हुई उससे पहले अरिकारियों ने जो भी वहाँ पर पेट्रोल भरवा रहे थे उन्हें हटाया बुल्डोजर चलने का वीडियो सोशल मीडिया पर भी वाइरल हो रहा है अब इंतजार है तो अखलेश यादव के रियक्शन का अब इन तस्वीरों से साफ है कि योगी के दोबारा सत्ता में वापसी से कईयों की नींदे उरने वाली है क्योंकि ये बाबा का बुल्डोजर है जो ऐसे ही चलेगा जानी अभी तो पार्टी शुरू हुई है पिरो रिपोर्ट न्यूस वर्ल इंडिया